सीवान के छप्रा रोडी स्थित एसो उपडाक घर के पोस्ट मास्टर मुहम्मद मसलेहुदिन के रिटार्मेंट बरभब विदाई समारों का आयोजन किया गया था इस कारक्रम का नेतुरत डाक अधिक्षक मुहम्मद जैनुदिन और डाक निरिक्षक अरविंद कुमार रमन ने किया वही इस बिदाई समारों के मौके पर कई बुद्धिजवी लोग भी पहुँचे हुए थे और डाक कर्मियों के साथ साथ डाक अभिकरताओं ने रिटाईड पोस्ट मास्टर को फूल माला पहना कर उनका गर्म जोसी के साथ उन्हें बीदा किया वही इस मौके पर कई लोगों ने बताया कि रिटाईड पोस्ट मास्टर मसलेहुदिन काफी मिलनसार वैक्ती थे अब इनके रिटाइर्मेंट के बाद से इस उबडाग घर में उनकी कमी खलेगी वही आपको बताते चले कि इस मौके पर ओम परकास्मिस्र पवन कुमार दिलिप कुमार दिनेश कुमार ब्रह्मदेव प्रसाद राजेश कुमार बिर्यंद्र गुपता के साथ कई डाक कर्मी और कई डाक अभिकरता भी मौजुद थे तो आप देख सकते हैं कि किस तरह से जितने भी कर्मी थे चाहें वो डाक अभी करता हो या फिर डाक कर्मी सभी लोगों ने एकेकर कोई इने च्छाता देकर इनका जम कर बिदाई शमारों का हिश्चा बना तो किसी ने इने फूलों का माला पहना कर और गर्म जोसी के साथ इन्हें बीदा किया एटियन लाइब के लिए पवन कुमार के साथ सुमेश कुमार सिंग की रिपोर्ट